मॉर्निंग नमस्कार, आज हम बात करते हैं photo electric effect की, प्रकाश वैद्युत प्रभाव। जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर शो हो रहा है कि एक मैंने मेटल लिया है सोडियम, और उस सोडियम मेटल दूसरी प्लेट को पॉजिटिव किया एक बैटरी के द्वारा, और उस सोडियम मेटल पर मैंने लाइट का गिराना, लाइट का हमने उस पर डालना शुरू किया। तो हम देख रहे हैं कि उस सोडियम से लगातार ये ब्लू कलर के इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल रहे हैं। कलर तो दिया गया है, उनका कोई इलेक्ट्रॉन्स का कोई पर्टिकुलर कलर नहीं है, परंतु ये शो करने के लिए आपको दिखाया गया कि जैसे ही किसी मेटल पर कोई प्रकाश गिरता है, जैसे ही मेटल पर प्रकाश आपतित होता है, उस मेटल से कुछ इलेक्ट्रॉन्स बाहर आने लगते हैं। उन इलेक्ट्रॉनों को फोटो इलेक्ट्रॉन्स और इस पूरे प्रोसेस को हम photo electric effect कहते हैं। The photoelectric effect is the emission of electrons when electromagnetic radiation such as light hits a material. Electrons emitted are called photoelectrons. परंतु क्या ऐसा हमेशा होता रहेगा कि हम किसी भी मेटल पर कोई सा भी प्रकाश डालें, किसी भी लाइट को हम उस पर डालें, आपतित करें तो उससे इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू हो जाएगा? फिर तो बड़ा आसान होता। घर पर हम एक कोई मेटल पकड़ते, लोहा या फिर आयरन वगैरह, उस पर लाइट का हम गिराते और इलेक्ट्रॉन निकलने शुरू हो जाते, करंट बहने लगता। परंतु ऐसा वास्तव में नहीं होता है। देखिए, मैं शुरू से इसका प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं कि अब मैंने लाइट तो डाल रहे हैं, अभी भी लाइट गिर रही है, किंतु कोई भी इलेक्ट्रॉन इस सोडियम मेटल से नहीं निकल रहा है, क्योंकि मैंने वेवलेंथ बढ़ा दी eight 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 five zero nanometre wavelength मैंने किया, और मैं वेवलेंथ को धीरे धीरे कम करता हूँ। डाले गए प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को, वेवलेंथ को धीरे धीरे कम करते हैं। हम देखते हैं कलर चेंज हो, हो ही रहा है। अब मैं कह रहा हूँ कि वेवलेंथ को हम कम करते हैं, या दूसरे शब्दों में मैं कह सकता हूँ कि हम मेटल पर गिरने वाले लाइट की फ्रीक्वेंसी को हम बढ़ाते हैं। तो जब हम बढ़ाते हैं तो देखिएगा, मतलब कहने का अर्थ यह है कि मेटल पर हम जो प्रकाश गिराते हैं उसकी एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी भी होनी चाहिए। जैसे अब इलेक्ट्रॉन निकलने शुरू हो गए, किंतु अगर मैं फ्रीक्वेंसी को थोड़ा सा और कम कर दूं तो कोई भी इलेक्ट्रॉन इस मेटल से नहीं निकलेगा, है ना। देखिए, नहीं निकलना शुरू होगा, कोई नया इलेक्ट्रॉन अब नहीं आ रहा है। किंतु जैसे ही एक मिनिमम वैल्यू को हम क्रॉस करते हैं, तुरंत ही उस मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलने शुरू हो जाते हैं, और इस फ्रीक्वेंसी को बोला जाता है देहली आवृत्ति, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। अर्थात यह कहा जाता है, ये फ्रीक्वेंसी का इफेक्ट है क्या कि जब हम किसी मेटल पर एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी से अधिक फ्रीक्वेंसी का प्रकाश, एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी से अधिक फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से अधिक फ्रीक्वेंसी का प्रकाश हम आपतित करते हैं, तब उस मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं। उन इलेक्ट्रॉनों को फोटो इलेक्ट्रॉन और इस घटना को photo electric effect कहा जाता है।
अब देखिए, जितनी ज़्यादा फ्री, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का प्रकाश हम डालेंगे, तब क्या होगा? इलेक्ट्रॉन तो निकल रहे हैं, परंतु वो इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाले निकलने लगेंगे, अधिकतम गतिज ऊर्जा वाले। जैसे जैसे धातु पर गिरने वाले प्रकाश की आवृत्ति को हम बढ़ाते हैं तो धातु से निकलने वाले प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम गतिज ऊर्जा भी बढ़ने लगती है। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज होने लगती है, ये फ्रीक्वेंसी का इफ़ेक्ट है। अब इंटेंसिटी का क्या इफ़ेक्ट पड़ता है कि इंटेंसिटी बढ़ाने से क्या होगा? देखिए, थोड़ा सा कुछ इफ़ेक्ट समझ में आया, कुछ शो हो रहा है। जब मैं इंटेंसिटी घटा रहा हूँ तब क्या हो रहा है? जब इंटेंसिटी जैसे जैसे धीरे धीरे बढ़ाऊँगा गिरने वाले प्रकाश की, तो करंट बढ़ने लगेगा, नंबर ऑफ लिबरेट होने वाले इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज्यादा होने लगेगी। ऐसा क्यों हुआ? देखिए, एक प्लांक ने एक बात बताई थी। प्लांक ने बताया था कि जो प्रकाश है वो एनर्जी के छोटे-छोटे पैकेटों के रूप में चलता है और इन पैकेटों को हम क्वांटा कहते हैं। इन पैकेटों को हम जो है क्वांटा कहते हैं। और जो ये क्वांटा है, जो क्वांटम शब्द आया, ये जो क्वांटा शब्द है वो एनर्जी के कैरियर हैं, है ना। और the energy carried by each particle of light is depend on light frequency. जो उनकी एनर्जी है वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। इंटेंसिटी का क्या प्रभाव पड़ेगा? इंटेंसिटी का अर्थ होता है आ, पर सेकंड गिरने वाले पार्टिकल की संख्या। इंटेंसिटी ज्यादा करने का मतलब है, जैसे मैंने कहा, अगर मैं गिरने वाले प्रकाश की इंटेंसिटी तीव्रता को बढ़ा दूँ तब क्या होगा? तीव्रता बढ़ने का अर्थ यहाँ पर यह है कि इस सोडियम मेटल पर गिरने वाले एक सेकंड में गिरने वाले फोटान की संख्या ज्यादा हो गई। और चूँकि एक फोटान एक इलेक्ट्रॉन को लिबरेट करता है, एक फोटान एक इलेक्ट्रॉन को निकालता है, तो निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्यादा हो जाएगी। जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन एक प्लेट से दूसरी प्लेट पर जाएँगे उतना ही ज्यादा करंट डेवलप होगा। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि अगर धातु पर गिरने वाले प्रकाश की तीव्रता, अगर धातु पर गिरने वाले लाइट की इंटेंसिटी को हम बढ़ाते हैं तब नंबर ऑफ फोटॉन्स ज्यादा होंगे, निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्यादा होगी और करंट की वैल्यू भी ज्यादा हो जाएगी। आप इस ग्राफ को देखिएगा जो मैंने इंटेंसिटी और करंट के बीच बनाया है। जैसे जैसे हम इंटेंसिटी बढ़ाएँगे, देखिए आप करंट की वैल्यू इस रेड कलर से आपकी बढ़ती जा रही है। ध्यान से देखिएगा, इंटेंसिटी के ज़्यादा करने से करंट ज़्यादा होता, होता जाएगा, जो आपको ग्रीन स्पॉट में साइड में दिख रहा है। किंतु इंटेंसिटी ज़्यादा या कम करने से आप देखिए जो ये एनर्जी है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है, उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
अगर हम फ्रीक्वेंसी को आगे पीछे करेंगे तो फ्रीक्वेंसी के ज़्यादा कम करने से काइनेटिक एनर्जी पर इफेक्ट पड़ेगा। जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की उतनी ही ज़्यादा होगी। ये दोनों नियम हैं photo electric effect के, जो मैंने बताए आपको। पहला नियम, there is a definite cut off value of frequency below which electrons can not be ejected. अगर धातु पर गिरने वाले प्रकाश की आवृत्ति एक न्यूनतम मान से कम है, तब धातु से कोई भी प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होगा। Number of emitted electrons are directly proportional to the intensity of light incident. अगर धातु पर गिरने वाले प्रकाश की तीव्रता को, इंटेंसिटी को बढ़ाया जाता है, तब धातु से निकलने वाले फोटो इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़्यादा हो जाएगी और करंट की वैल्यू भी ज़्यादा हो जाएगी। और धातु से निकलने वाले प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की काइनेटिक एनर्जी फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। और एक रूल और है जो लेनार्ड और मिलिकन ने नियम दिए हैं कि there is no time logging, कोई टाइम लॉगिंग नहीं होता। जैसे ही किसी मेटल पर प्रकाश गिरता है, तुरंत ही उससे प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। आज हमने photo electric effect की बात की। अगर मैं सोडियम मेटल की जगह कोई दूसरा मेटल ले लूं, सपोज करो मैंने कॉपर ले लिया, तब भी क्या प्रकाश गिरने से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे? बिल्कुल निकलेंगे, किंतु उसकी जो एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी होगी वो अलग होगी। या मैं मिनिमम फ्रीक्वेंसी कहूं या मैक्सिमम वेवलेंथ कहूं, वो अलग-अलग डिफरेंट मैटर के लिए डिफरेंट होगी। और अगर एक आवृत्ति तो कम हो, फ्रीक्वेंसी कम हो, इंटेंसिटी कितनी भी ज्यादा हम कर दें, कोई भी प्रकाश इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलने वाला है। आप देखिए, जैसे ही मैं फ्रीक्वेंसी को ज़्यादा करूंगा, एक मिनिमम वैल्यू से ज़्यादा होने के बाद ही फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, नहीं तो नहीं निकलेंगे। ये आपने आज देखा। मैं आपको रिपीट करता हूं कि इंटेंसिटी के ज़्यादा करने से, एक तो नंबर एक बात आज बताई हमने, क्या सीखा कि कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं कि जब उन पर प्रकाश गिरता है तब उससे इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं, सर्किट के पूरा होने पर करंट फ्लो होने लगता है, निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों को फोटो इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। दूसरी बात बताई कि जब तक मेटल पर गिरने वाले प्रकाश की आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी एक मिनिमम वैल्यू से ज़्यादा नहीं होगी, उस मेटल से कोई भी प्रकाश इलेक्ट्रॉन, कोई भी फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने वाला नहीं है। और थर्ड हमने बताया कि जैसे ही मेटल पर गिरने वाले लाइट की इंटेंसिटी को हम बढ़ाते हैं, करंट की वैल्यू बढ़ जाती है। एक है कि जैसे ही मेटल पर प्रकाश गिरता है, उसे तुरंत ही फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने लगते हैं, उसके बीच कोई भी समय अंतराल या टाइम लॉगिंग नहीं होता है। एक जो इलेक्ट्रॉन बाहर निकले हैं मेटल से, उनकी जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो केवल फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है।